बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। आज मैं बहुत ही क्यूट एक स्टाइलिश सा बेबी फ्रॉक बनाना सिखा रही हूँ आपको। जैसा कि आपने थंबनेल पे देखा, इसका नाम भी हमने कहकशां सतरंगी बेबी फ्रॉक रखा है। बहुत ही क्यूट, बहुत ही प्यारा है। ज़ाती तौर पे मुझे बहुत अच्छी लगी इसकी डिज़ाइनिंग। तो ये देखिए, मैंने पट्टियाँ कट की हैं जिसकी लंबाई तकरीबन 10 इंच है और चौड़ाई तकरीबन 3.5 इंच के करीब है। ये पट्टियाँ मेरे पास ब्राउन शेड में, फ़िरोज़ी शेड में और ब्लू शेड में है और ऑफ वाइट शेड में और रेड शेड में है। ये पट्टियाँ हैं मेरे पास, जिनमें से जो कुछ डबल हैं कुछ सिंगल हैं। जो सिंगल हैं वो हम एक एक रख के लगाएंगे आगे पीछे, और जो डबल हैं वो हम दो दो करके लगाएंगे। तो ये देखिए, ये मैं फ्रंट की पट्टियाँ निकाल रही हूँ। ऑफ वाइट मेरे पास 4 हैं तो वो 2 बैक के लिए रखूँगी, 2 फ्रंट में लगाऊंगी। रेड भी मेरे पास जो है वो 4 है, वो भी मैं 2 फ्रंट के लिए रखूँगी। ये बैक की मैंने निकाल ली और ये फ्रंट की मैंने पट्टियाँ जो है ये यहाँ पे सेट कर ली हैं। इनको आप देखें, जो हमारे पास ये ब्लू कलर की वो एक है और जो ब्राउन है वो 2 है, तो इसलिए हम ब्लू कलर को सेंटर में लगाएंगे और जो ब्राउन है उनको साइडों पे लगाएंगे और जो दो दो कलियां हैं उनको साइडों पे लगाएंगे। ये हमारा फ्रंट साइड है जो इकट्ठा है। ये मेरे पास वो फ्यूजिंग है चिप्स जो हमारे पास फालतू पीसेस जो बच जाती हैं उनमें से मैंने ये कट की है। तो ये मैं इनमें से कट करके ये एक एक पीस इस सारी पट्टी के ऊपर एक एक पीस जो है वो लगा रही हूँ। ये हमने फ्यूजिंग के लिए मैंने चिपका लिया है आयरन के साथ। अब मैंने एक दूसरे के ऊपर इनको बिल्कुल रखा है सेट करके, जितनी मैं आसानी के साथ काट लूँ। इसके लिए मुझे राउंड शेप में चाहिए। ये देखिए, ये मेरे पास से एक कप लिया है मैंने राउंड शेप के लिए, ये यहाँ पे मैंने रखूँगी और इस पर मैं ये मार करके तो यहाँ से इसको गोलाई में काट लूँगी। ये जितनी पट्टियाँ मैं काट सकती हूँ आसानी के साथ उतनी मैंने रखी हैं, बाकी हम दोबारा से कट करेंगे। ये देखिए, ये नीचे से गुलाई से हमने राउंड शेप में इन पट्टियों को काट कर लिया। अब दोबारा से मैं दूसरी पट्टियाँ जो है उनको दोबारा से राउंड शेप में कट कर लूँगी। ये देखिए, हमने सारी पट्टियाँ कट कर ली हैं। अब हमने इसको इसी तरतीब के साथ आपस में जोड़ना है, जैसे तरतीब मैं आपको पहले बताई थी। पहले फ़िरोज़ी जो है वो एंड में लगेगी, बाकी उनके साथ आगे पीछे सारी लगेंगी। अब हम ये पेटी कट करेंगे बच्ची की। तो पेटी की जो चौड़ाई मुझे चाहिए वो तकरीबन मुझे 10 इंच तैयार चाहिए, तो इसके लिए मैं 12 इंच तकरीबन रखूँगी अपनी सिलाई मार्जिन के लिए थोड़ी सी एक्स्ट्रा। ये 10 इंच की जो है मुझे चाहिए। तो ये मैंने 2 फोल्ड में इसको फोल्ड कर लिया। मैं यहाँ से ये नेक काट रही हूँ। ये मैं फ्रंट साइड की पेटी काट रही हूँ। ये जो हम डिज़ाइन बना रहे हैं उसकी बैक और फ्रंट जो है वो अगर अलग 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 हम काटेंगे। तो ये मैंने फ्रंट काटी है, तो अब मैं इसके ऊपर ये वाली फ्रंट ही रख के तो बैक जो है वो अपनी कट करूँगी। बहुत ही इजी है और बहुत ही आसान है और बहुत ही स्टाइलिश प्यारी, जैसे कि आपने थंबनेल के ऊपर भी देखी है। आप ख़ुद अगर ट्राई करें तो आप ज़रूर बना लेंगे। अगर आपको थोड़ी बहुत भी सिलाई आती है तो आप ये बना सकती हैं।
जो बैक साइड है हमारी वो मैं थोड़ी सी ऊपर रखूँगी क्योंकि फ्रंट साइड है थोड़ी गहरी होती है, तो जो बैक है वो थोड़ी सी शॉर्ट रखूँगी और इसको मैं पूरा ही लंबा ऐसे कट कर लूँगी। यहाँ से अब इसको मैं थोड़ा सा गोल करूँगी। अगर आप थोड़ी सी भी आपको मुश्किल हो रही है तो आप कागज़ के ऊपर पहले ट्राई कर सकती हैं और फिर उस कागज़ को उस कपड़े के ऊपर रख के तो आप ये देखिए हमारी ये पेटी तैयार है। ये ऐसे इसके ऊपर फोल्ड होके ये कपड़ा आएगा। ये हमारी जो है ये फ्रंट साइड है, जो मैं इसको थोड़ा सा कंधे से थोड़ी सी और आगे से गहराई में कट कर लेती हूँ। ये हमारी पेटी भी रेडी है। अब मैं इसके ऊपर फ्यूजिंग लगा लेती हूँ। ऐसे हमने ये तैयार करनी है पेटी। यहाँ से मैं फिटिंग के शेप कर लूँगी जितनी मुझे चाहिए और बाकी ये हमारी जो पेटी है वो रेडी है। अब मैं फ्यूजिंग यहाँ पे लगाऊंगी क्योंकि फ्यूजिंग से आसानी ये हो जाती है कि जो पाइपिंग हम करनी होती है वो बहुत ज़्यादा सफाई के साथ आती है। तो अगर आप चाहें तो नहीं भी फ्यूजिंग लगाई, लेकिन मैं फ्यूजिंग लगा रही हूँ। ये मैंने फ्यूजिंग लगा ली है, जैसे जैसे मेरी कटिंग थी वैसे मैंने उसमें फ्यूजिंग को फिर दोबारा से कट कर लिया है। अब मैं इसके ऊपर ये पाइपिंग लगाऊंगी। सारे कलर हैं तकरीबन मेरी फ़्रॉक में और पाइपिंग का कलर इसमें नहीं है, तो इसलिए पाइपिंग हमने येलो कलर की ली है ताकि सारे कलर हमारी फ़्राक में आएँ, तो हमारी जो कहकशां फ़्राक है वो रेडी हो। तो ये पाइपिंग इसमें लगाऊंगी मैं आप, और चले हम स्टिच करते हैं शुरू। जैसे मैंने तरतीब आपको बताई थी उसी तरतीब से ये मैंने आपस में जो कलियां मैंने काटी हुई हैं वो मैं जोड़ती जाना है। ये देखें ऐसे ही सारी हमने पट्टियां जो है एक दूसरे के ऊपर रख के कट कर सिलाई कर लेनी है और बहुत ही प्यारी इंशाल्लाह फ़्राक जो है वो तैयार हो जाएगी। अगर आप चाहती हैं तो आप भी ज़रूर इसको ट्राई कर सकती हैं। अगर आपको सीनी ना आए तो आप स्क्रीनशॉट ले सकती हैं, आप अपनी टेलर से सिलवा सकती हैं। तो आपसे दरख्वास्त है कि अगर आपको मेरे फ़्रॉक का डिज़ाइन अच्छा लगे तो प्लीज़ मुझे लाइक और शेयर ज़रूर किया करें। जो मेरे चैनल पर न्यू है वो मुझे सब्सक्राइब ज़रूर करें। princess baby frock ये रेडी हो रही है, जो जैसा कि हमारी मैंने आपको बताया ये प्रिंसेस बेबी फ़्रॉक है, तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा अपनी बच्चियों के लिए। बहुत ही इजी है इसको बनाना, इसकी जो डिज़ाइनिंग है वो मुश्किल नहीं है। ये आप देख रही हैं बहुत आसानी के साथ ये मैंने आपके सामने कटिंग की और बहुत आसानी के साथ ये पट्टियाँ एक दूसरे के साथ मैंने जोड़ दी हैं। ये देखें मैंने सारी पट्टियाँ आपस में जोड़ दी हैं। अब मैं यहाँ से चुनटे डालूंगी, हाथ की दो उंगलियों की मदद से मैंने इसको चुनटे डालूंगी। अगर थोड़ी बहुत भी आपको सिलाई आती है तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ज़रूर कोशिश कीजिएगा, क्योंकि कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। आप ज़रूर बहुत अच्छा बना लेंगी। ये दो उंगलियों की मदद से मैं इसकी चुनटे डाल रही हूँ। मैंने धागे से इसकी नहीं डाली, ना ही मैंने प्लेट बॉक्स डाले। ये दो उंगलियों की मदद से मैंने चुनटे डाली हैं।
ये देखिए हमारा फ्रंट साइड है जो तकरीबन दामन का वो रेडी है। ये बैक की कलियाँ भी मैंने जो है आपस में वो स्टिच कर ली हैं सारी। बैक साइड से हमने कट वर्क नहीं बनाया। अब मैं जो है वो गले की पाइपिंग कर रही हूँ। ये पाइपिंग मैंने पहले भी आपको बताया, ये पाइपिंग कॉटन की होती है और इसको लगाना नहायत ईजी है। बहुत आसानी के साथ ये मुड़ जाती है क्योंकि ये ओरेब में होती है, तो ओरेब में इसको मोड़ना बहुत आसान होता है और कॉटन में होती है तो ये निकलने का भी इसको खर्चा नहीं होता, तो बहुत आसानी के साथ ये लग जाती है। मेरी कोशिश होती है कि जो भी डिज़ाइन बनाऊँ अच्छे से आपको समझाऊँ। कहीं से कोई चीज़ आपको समझ नहीं आ रही तो आप बार देखें, बार बार देखें, इंशाल्लाह ज़रूर आपको समझ में आ जाएगी। ट्राई भी ज़रूर किया करें। दूसरे हिस्से की भी हम ऐसे ही पाइपिंग कर लेते हैं। मेरी बहुत सी बहनों ने यूट्यूब से सिलाई करना सीखा है, कुकिंग करना सीखा है, तो मेरी भी कोशिश होती है कि आपको बहुत अच्छे तरीके से समझाऊं। तो अगर मेरी कोई भी चीज़ आपको अच्छी लगा करे तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर किया करें। कमेंट्स में भी मुझे ज़रूर बताया करें आपको मेरी वीडियोस कैसी लगती हैं। ये देखिए, ये हमारी दोनों साइडों की जो पेटी की पाइपिंग है वो तकरीबन मुकम्मल हो गई है। आप चाहें तो ये जो हमने फ्यूजिंग लगाई है उसको निकाल भी सकती हैं। ये देखिए, ये ऐसे हमारा डिज़ाइन रेडी हो गया है। और आप अगर ना निकालना चाहें तो ना भी निकालें, कोई इसकी टेंशन नहीं है। अब मैं पेटी के साथ जो है वो अपनी घेरी को जोड़ लेती हूँ। फ्रंट और बैक दोनों की मैंने साइडों जो पेटी के साथ है वो मैंने अटैच कर लिए हैं। ये देखिए, ये मेरे दोनों साइडें जो आपस में जुड़ गई हैं। अब मैंने एक साइड से इसको स्टिच कर लिया है। एक साइड मैंने इसकी स्टिच की है। अब दूसरी साइड जो मेरी सादी है बैक साइड, वहाँ से रख के मैंने इसकी इकट्ठी पाइपिंग शुरू कर देनी है। बैक साइड के साथ ही मैंने फ्रंट को एक साइड जोड़ी है। ये देखिए, ये पाइपिंग जो लग रही है, देखिए पीछे से भी कितनी सफाई से है और बिल्कुल भी निकलने का खदशा नहीं है इसका। ये बैक साइड से मैंने पाइपिंग शुरू की है लगानी और ऐसे ही मैं इसको लगाते हुए फ्रंट साइड पे ले जाऊँगी। एक हिस्सा मैंने क्योंकि स्टिच कर लिया फ्राक का, तो ये हमारा जो है ये फ्रंट साइड जो है रेड कली से शुरू हो गया है। अब ये जो कट वर्क है वो अच्छे से एक कट वर्क को दूसरे कट वर्क के ऊपर रख लेना है और ताकि इसके कोने जो है वो अच्छे से फिनिशिंग के साथ बाहर आए, क्योंकि कोनों की जो हमारी ऊंचाई है वो अच्छे से ऊपर तक जाएगी तो ही इसका जो कट वर्क है राउंड शेप में वो अच्छा लगेगा।
ये देखिए एक कटवर्क को आप दूसरे कटवर्क के ऊपर जब जोड़ लेंगी तो ऊपर तक इसकी पाइपिंग की जो नोक है वो चली जाएगी। आराम आराम से सफाई के साथ आपने ये करनी है, तो आप इंशाल्लाह ज़रूर बहुत अच्छा बना लेंगे। ये हमारी पाइपिंग तकरीबन मुकम्मल है। ये मैं तकरीबन 2 से 2.5 साल की बच्ची के नाप की फ़्राक जो है वो स्टिच कर रही हूँ। ये देखिए हमारी पाइपिंग मुकम्मल हो गई है। बैक साइड से होते हुई ये कट वर्क में आके हमने ये जो पाइपिंग है वो मुकम्मल कर लिया। आप देखें ये कट वर्क की ऊंचाई बहुत अच्छी सी आई है। अब मैं इसको साइड से बंद कर रही हूँ। अब ये हमारी फ़्राक रेडी है और मैं आपको इसकी जो नेक्स्ट लुक है वो आपको इसकी दिखाती हूँ। देखिए आप ये कितनी प्यारी और बहुत ही ज़बरदस्त लग रही है। ये देखिए जी माशाल्लाह हमारी फ़्राक बिल्कुल रेडी है। जो कोने हैं उसके ऊपर हमने ये ऑरेंज शेड जो है वो हमारी फ़्राक में नहीं था, तो ये ऑरेंज शेड हमने लगाया है। जो ये रेड शेड आ रहा है ये रेड है लेकिन ऑरेंज लग रहा है, तो ऑरेंज शेड हमने इसमें शीशे लगाए हैं। ये इस पर ऊपर हमने टिच बटन लगाए हैं। आप चाहें तो आप इसके ऊपर चौक भी करवा सकती हैं। मैंने इसके ऊपर टिच बटन लगाए हैं। ये देखें ईज़िली हम इसको पहना के, ये फूल मैंने खुद बनाया है सारी पत्तियों का, जो हमारे पास फ्रॉक के कलर है वो सारी पत्तियां जोड़ के मैंने ये फूल बनाया। उसके ऊपर हमने स्टिच लगा दिया और ये फ्रॉक देखिए बहुत ही फैंसी और बहुत ही प्यारा फ्रॉक लग रहा है और पहना हुआ भी बहुत ज़्यादा प्यारा लगेगा माशाल्लाह से। तो अगर आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। कमेंट्स में भी मुझे ज़रूर बताइएगा आपको मेरी डिज़ाइनिंग कैसे लगती है। चलिए जी अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआओं में मुझे भी याद रखिएगा। ओके, अल्लाह हाफिज़।